नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमेशा ही आप लोगों के लिए उपयोगी लाभदायी जानकारी ज्योतिष शास्त्र की हम प्रसारित करते रहते हैं। अन्य शास्त्रों से जो कि हमारे लिए उपयोगी हो, लाभदायी हो, ऐसी जानकारी भी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। नवग्रहों से संबंधित विशेष जानकारी, विशेष उपाय भी हम प्रसारित करते रहते हैं। आज भी आप लोगों के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी हम लेकर आए हुए हैं। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि कुछ कर्म ऐसे होते हैं जिन कर्मों को करने वाले व्यक्ति के ऊपर से नवग्रह भी अपना साथ छोड़ देते हैं। नवग्रहों की अपनी विशेषताएँ होती हैं, कुछ शुभ ग्रह है, कुछ अशुभ ग्रह है। व्यक्ति की जन्म कुंडली में कुछ शुभ फलदायी होते हैं, कुछ अशुभ फलदायी होते हैं। अशुभ ग्रहों की जप, दान, पूजा पाठ आदि करने के पश्चात वह हमें शुभ फल प्राप्त करते हैं। अशुभ फल दोष का अशुभ दोष जो होता है उसका वो समन करते हैं। शुभ ग्रह शुभ फल तो देते ही देते हैं, विशेष पूजा उपाय आदि करने के पश्चात उस भाव से संबंधित शुभ फल वह वह वृद्धि करते हैं, विशेष शुभ फल भी वह प्रदान करते हैं। लेकिन कुछ कर्मों को करने वाले पर नवग्रह शुभ हो अशुभ हो अपनी कृपा दृष्टि छोड़ देते हैं, व्यक्ति से नाता तोड़ देते हैं, ऐसा बताया गया है। उन तीन कर्मों में पहला बताया गया है कि जो व्यक्ति नौ वर्ष से छोटे बच्चे बालक बालिकाओं के साथ कोई भी दया भाव नहीं रखता है, उन्हें कष्ट देता है, उन्हें पीड़ा देता है, वह उन्हें परेशानी पैदा करता है, यानी कि उनके साथ किसी न किसी प्रकार का पाप वह करता है, तो ऐसे व्यक्ति से नवग्रह हमेशा के लिए अपनी कृपा दृष्टि उठा लेते हैं। वह जातक को हमेशा ही पीड़ा ही प्रदान करते हैं, क्योंकि जहाँ उनकी कृपा दृष्टि हटी तो जातक हमेशा ही पीड़ा में रहेगा। नौ वर्ष से कम उम्र के बच्चों के साथ जो अकृत्य कहा गया है, अकृत्य कर्म, ऐसा कर्म करने वाले जातक पर कभी भी नवग्रहों की कृपा नहीं हो सकती है। वह उसे हमेशा जीवन को मैं कष्ट ही कष्ट भोगना पड़ता है। दूसरा बताया गया है कि जननी यानी कि अपनी माता व जगत जननी गौ माता, गौ माता को जगत जननी कहा गया है, तो जननी के साथ वह जगत जननी के साथ जो व्यक्ति पाप करता है, उन्हें कष्ट देता है या क्रोध आवेश वश उनके साथ हाथापाई आदि करता है, जिससे कि वह दुखी रहते हैं, यानी कि माता यदि किसी जातक से दुखी है या गौ माता के साथ किसी व्यक्ति ने कोई पाप किया हो या कोई उसके साथ कोई ऐसी घटना घटी हो कि जिससे कि गौ माता उससे रुष्ट हो, गौ माता का कोप उसे प्राप्त हो गया हो, तो ऐसे जातक पर भी कभी भी नवग्रह अपनी कृपा दृष्टि नहीं रखते। हम आपको विस्तार पूर्वक समझा रहे हैं, वहां पर संक्षिप्त में लिखा गया है। तो ऐसे जातक पर भी कभी भी नवग्रह अपनी कोई कृपा दृष्टि नहीं रखते, आजीवन उसे किसी न किसी प्रकार का कष्ट आदि भोगना पड़ता है। तीसरा बताया गया है शिव पूजा।
जिस जातक ने नौ ग्रहों के आराध्य देव महादेव यानी कि भोलेनाथ की कभी भी किसी प्रकार की पूजा ना की हो, नास्तिक हो और विशेष तौर पर भोले बाबा का वह पूजा पूजा ना करता हो विशेष तौर पर तो ऐसे व्यक्ति से भी नवग्रह अपनी कृपा दृष्टि हटा देते हैं। क्योंकि नौ ग्रहों के कालों के काल महाकाल, नौ ग्रहों के जो आराध्य देव हैं वो भगवान भोलेनाथ हैं। तो भोलेनाथ की पूजा एक बार अवश्य ही किसी जातक ने, वैसे तो हिंदू धर्म में तो ऐसा असंभव ही है, हर व्यक्ति ही करता है, इसके बहुत ही कम चांस होते हैं। फिर भी कुछ कोई ऐसा हो तो हमेशा शिव पूजा तो अवश्य ही करनी चाहिए, शिव का नाम तो प्रतिदिन ज़रूर लेना चाहिए, या किसी न किसी तरीके से किसी बड़े धाम मंदिरों में जाकर भी पूजा अर्चना करनी चाहिए। तो शिव पूजा जो नहीं करता है या जो नास्तिक है, ऐसे व्यक्ति से भी ग्रह नवग्रह अपनी कृपा दृष्टि हटा लेते हैं। जहाँ नौ ग्रहों की कृपा दृष्टि हट जाएगी तो किस्मत स्वयं रूठ जाएगी, सब चीज़ उससे रूठ जाएगी, तो व्यक्ति अपने आप ही पीड़ा में होगा। दुख तो दुख ही होते हैं, दुख में तो दुख ही भोगना पड़ता है, तो सुख भी दुख के समान बन जाते हैं। ये भागवतों में भी आता है, आप भागवत आदि सुनते होंगे तो वहाँ पर को भी यह बताते हैं इन तीन चीजों के बारे में कि ऐसे व्यक्ति से नवग्रह हमेशा हमेशा के लिए आ, नाता तोड़ देते हैं। जो नौ छोटे बच्चों के साथ कृत्य करता हो, दूसरा जो जननी जगत जननी के साथ आ, आ, को पीड़ा देता हो, जननी भी उसके फेवर में ना हो, जगत जननी भी फेवर में ना हो, दोनों रुष्ट हों। तीसरा जो शिव उपासक ना हो, जिसने कभी भी शिव की उपासना ना की हो, जीवन में एक बार भी शिव की उपासना करने से ही व्यक्ति के सारे पाप धुल जाते हैं। आपने सुना होगा कि काशी विश्वनाथ में जाके ही अंत में सारे पाप धुलते हैं। हम पूर्व में एक एपिसोड में ये जानकारी भी आप लोगों के लिए प्रसारित कर चुके हैं। तो यह आपको, आप भागवत आदि सुने तो वहां पर भी यह जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। तो नौ ग्रहों के बारे में तो हम ज्योतिष शास्त्र के बारे में बताते ही रहते हैं, यह जानकारी भी हमें काफी अच्छी लगी तो आप लोगों के लिए हम लेकर आए। ऐसी जानकारियों पे अवश्य ही हमें ध्यान देना चाहिए व अपने जीवन में ऐसे गलत कर्मों से अवश्य ही बचना चाहिए। तो यदि यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई तो अवश्य ही आगे बढ़ाकर आप इसे शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नौ ग्रहों से संबंधित हर प्रकार की जानकारी आप लोगों को मिलती है, ज्योतिष से संबंधित हर विधा से संबंधित, कुंडली विश्लेषण आदि से संबंधित भी आपको जानकारी प्राप्त होती है। तो जुड़िए Gayatri jyotish Kendra के साथ, बेल आइकन अवश्य ही दबाएं सब्सक्राइब के साथ। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।